हालो फ्रैंस वेलकम ती मैं चैनल सानी स्मार्ट सर्विसस एंड इस वीडियो में मैं लाया हूँ ओनीडा का सी आड़ी टीवी ओनीडा का 21 IQ मॉडल दीलक्स मॉडल है इसके अंदर और इस टीवी के अंदर मैं आपको बता हूँ सर्विस मुड़ खुलना अगर आप CRT का काम करते हैं तो आपके पास यह प्रॉब्लम आती है कि हम इसका सर्विस मॉड़ खुलना है सर्विस मॉड़ खुलने के लिए इसके लिए आपको ओनीडा का ओरिजिनल रिमोट 115A और 115B यह लगता है और जैसे जैसे टीवी आ आते कैं फिर 115D भी आ गया पर उससे सर्वि सर्विस मॉड़ खुलता है बाकी उरिजिनल रिमोट उसके बाद जाथ टीवी के साथ में आते थे उसके बाद आना बंद हो गए और लोग लोकल रिमोट यूज करने लगे इससे फिर सर्विस मॉड़ उससे नहीं खुलता था उसमें आपको पता होगा VSM और डिस्प्ले चाँ दबाके आपका सर्विस मॉड़ खुलता था और इस टीवी में मैं इस वाले रिमोट से सर्विस मॉड खुलूँ गा यह इजिली मिलता है या आप देखिये हुए HUAYU हुआ 1210D यह रिमोट है इससे हम सर्विस मॉड खुलेंगे इस लिए रिमोट खुलता हूं जो य इन से यह सभी LED को यह मैच होता है, यह सभी रिमोट को मैच होता है, code दबा के, मेरे को इसमें UNIDA में सेट करना है, तो इसका UNIDA का नंबर है, देखिए, UNIDA 190, 190 करने के लिए मेरे को पहले इसका, आपको यहां पर प्रोसीजर लिखा हुआ है, ठीक है, मैं यह लाइव करके बताऊँगा, पावर की, और आपको सेट, देखिए, light continuous blink करने लगा, continuous चालू हो गया, एंड इसके बात 190, ठीक है, यह अभी रिमोट इसको काम, वर्किंग में आ गया है इसका, ठीक है, यह देखिए, वर्किंग कर रहा है, रिमोट, अभी मैं को सर्विस मोट खूलने के लिए, यहां पर इसका, यह रिटन का बटन है, ठीक है, यह मैंने जैसे इसको रिटन का बटन दबाया, यह सर्विस मोट खूलने की, जैसे कि दूसरे रिमोट से हमको, अगर 115 A, B से करना रहता है, तो VSM और डिस्पले दबाना पड़ता है, इसमें हम सीधा सीधा, सीधा सिर्फ एक रिटन का बटन दबाया, यह सर्विस मोट खूल गया, ठीक है, यह लाइव टेकनिक आप देख रहे हो, सर्विस मोट खूल गया, और निकलने के लिए मैन्यू दो बर दबाईए, यह मैन्यू सर्विस मोट से निकल गया, जाने के लिए फिर से मैं बताऊंगा, रिटन का बटन दबाया, और यह वाले रिमोट के उपर बारा दस वाले रिमोट के उपर तो stay tuned और देखिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए and like कीजिए और कोई question से तो नीचे comment कीजिए okay friends good bye for now